नेपोलियन हिल कुछ प्रेरणादायक कथन। इंतजार मत करो, क्योंकि समय हमेशा सही नहीं होता। आमतौर पर महान उपलब्धियां महान बलिदानों का फल होती हैं और कभी भी स्वार्थ का परिणाम नहीं होती। पाने से पहले दीजिए। जिस प्रकार आंखों को देखने के लिए रोशनी की जरूरत होती है, उसी प्रकार हमारे दिमाग को समझने के लिए विचारों की जरूरत होती है। सभी उपलब्धियों का चरम बिंदु इच्छा ही है। यदि आप महान काम नहीं कर सकते तो छोटे कामों को ही महान तरीकों से करें। यदि आप स्वयं पर विजय प्राप्त नहीं करेंगे तो स्वयं आप पर विजय प्राप्त कर लेगा। जिस भी बात की दिमाग कल्पना कर सकता है और भरोसा कर सकता है, उसे हासिल भी किया जा सकता है। इच्छा ही सभी उपलब्धियों का प्रारंभिक बिंदु है। डर मन की एक स्थिति के अलावा और कुछ भी नहीं है। कोई भी सुझाव, योजना या उद्देश्य मन में विचार को बार-बार दोहरा कर बैठाया जा सकता है। हर कोई उस तरह का काम करने में आनंद उठता है जिसे करने के लिए वो उपयुक्त है। दिमाग के बिना पैसा हमेशा खतरनाक होता है। हर विपत्ति, हर असफलता और हर मनोव्यथा अपने साथ बराबरी का बीज लिए होती है। एक लक्ष्य एक समय सीमा के साथ देखा गया स्वप्न है। जीवन में आपको जो भी अवसर चाहिए वो आपकी कल्पना में प्रतीक्षा करते हैं। कल्पना आपके मस्तिष्क की कार्यशाला है जो आपके मन की ऊर्जा को सिद्धि और धन में बदल देती है। जिस भी बात की दिमाग कल्पना कर सकता है और भरोसा कर सकता है, उसे हासिल भी किया जा सकता है। हर एक कामयाबी और दौलत की शुरुआत एक विचार से होती है। धैर्य, दृढ़ता और पसीना सफलता का अपराजेय संयोग है। इंसान तब तक नहीं हारता है जब तक कि वो अपने दिमाग में हार ना मान ले। सबसे महान लोग अपनी सबसे महान सफलता को अपनी सबसे बड़ी असफलता के एक कदम आगे ही हासिल करते हैं। अपनी इच्छाओं को पूर्ण करने के लिए एक निश्चित योजना बनाएं और तुरंत इसे क्रियान्वित करने की शुरुआत कर दें, चाहे आप तैयार हों या नहीं। अधिकांश दुर्भाग्य समय के दुरुपयोग का परिणाम होते हैं। अगर आपको यकीन है कि आप सही हैं, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है कि दुनिया क्या सोचती है। कोई भी व्यक्ति बड़ी सफलता प्राप्त नहीं करता है जो व्यक्तिगत त्याग करने को तैयार नहीं है। आलोचना से बचने का एक तरीका है कुछ न करना और कुछ न होना। तब दुनिया आपको परेशान नहीं करेगी। आपका मानसिक रवैया आपके व्यक्तित्व की सबसे भरोसेमंद कुंजी है।
एक बुरी आदत अक्सर एक दर्जन अच्छी आदतों को बिगाड़ देती है। मनुष्य अकेला अपने विचारों को भौतिक वास्तविकता में बदलने की शक्ति रखता है। मनुष्य अकेला ही सपने देख सकता है और अपने सपनों को साकार कर सकता है। सफलता किसी भी उम्र में अच्छी होती है, लेकिन जितनी जल्दी आप इसे पा लेते हैं, उतनी ही देर आप इसका आनंद लेंगे। जीवन आपके निरंतर विचारों का दर्पण है। सबसे मूल्यवान चीजों में से एक जो कोई भी व्यक्ति सीख सकता है, वह दूसरों के ज्ञान और अनुभव का उपयोग करने की कला है। एक बीमार शरीर की तुलना में नकारात्मक दृष्टिकोण से बीमार मन अधिक खतरनाक होता है, क्योंकि इसकी बीमारी हमेशा संक्रामक होती है। भगवान ने हमें अपने जीवन में एक चीज पर नियंत्रण दिया है, हमारे विचार। जब आप नकारात्मक विचारों के लिए अपने मन का द्वार बंद कर देते हैं, तो अवसर का द्वार आपके लिए खुल जाता है। चलते रहो, चाहे कितना भी कठिन क्यों न हो। एक हार मानने वाला कभी नहीं जीतता और एक विजेता कभी हार नहीं मानता। मनुष्य अपने भाग्य का स्वामी इसलिए बन सकता है क्योंकि उसके पास अपने अवचेतन मन को प्रभावित करने की शक्ति है।
Thanks for watching Inspirational Quotes. Subscribe, like and share.